बिहारी होना या बिहारी वंश का व्यक्ति होना भ्रम से मुक्त एक साधारण अवधारणा लग सकती है। फिर भी बिहार राज्य में बहुत से संशोधन हुए हैं, जबकि अन्य अल्पसंख्यक जातीय समूहों का बिहारियों के वर्तमान में स्व परिभाषित समुदाय में Mauritius के सामाजिक विकास की एक लगातार विशेषता रही है। नमस्कार, मेरा नाम है kashifa wisal और आप देख रहे हैं Newsify. बिहारियों का Mauritius में बड़े पैमाने पर इमिग्रेशन एक कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम के तहत हुआ। अंग्रेज़ों की सरकार ने उन प्रवासियों के प्रवाह को नियंत्रित किया जो मुख्य रूप से द्वीप के चीनी बागानों पर काम करने के लिए नियुक्त थे। 1840 और 1880 के दशक के बीच बड़ी संख्या में कॉन्ट्रैक्ट पे आए भारतीय मजदूरों का आगमन हुआ। ब्रिटिश और भारतीय अधिकारी जो उन लोगों के शिपमेंट और संपदा के आवंटन की निगरानी करते थे, उनके द्वारा उनका वर्गीकरण किया गया, जिसने जाति और या धार्मिक संबद्धता और क्षेत्रीय मूल का एक लिखित रिकॉर्ड छोड़ा, जो कि उनके कई वंशजों के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में अमूल्य है। ये समूह सदस्यता और यहाँ तक कि विवाह भागीदारों की पसंद को निर्धारित करने के लिए ऐसे लेबल के साथ पहचान करना जारी रखते हैं। लाए गए प्रवासियों की पहली बार आने से चली आ रही डेढ़ सदी में जाति निर्धारण की निरंतरता विशेष रूप से उल्लेखनीय है। आयु और वैवाहिक स्थिति भी दर्ज की गई, जबकि अधिकांश बिहारी प्रवासियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा भोजपुरी का अनुमान क्षेत्रीय आंकड़ों से लगाया जा सकता है। प्रवासी श्रमिकों की यात्रा केवल कलकत्ता में उत्प्रवास डिपो के लिए भौतिक यात्रा और Mauritius की लंबी समुद्री यात्रा ही नहीं थी, ये संक्रमण के समय का भी प्रतिनिधित्व करती थी। जो लोग उन्हें विदेश ले जाने वाले जहाज़ों पर सवार हुए, उनमें से अधिकांश पहली बार समुद्र को देख रहे थे और यात्रा काफी दर्दनाक रही होगी। साथी यात्रियों के बीच विकसित होने वाली कॉमरेडशिप ने बिहारी प्रवासियों को ताकत और भाईचारे का एक स्थायी स्रोत दिया, जिसे जहाजी भाई के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा विदेश यात्रा में परिवर्तन का एक महत्वपूर्ण समय, एक नए जीवन की शुरुआत और जिसमें एक बहुमत वापस नहीं आएगा। बिहारी हिंदुओं और मुसलमानों दोनों ने समुदाय के भीतर अपनी प्रतिष्ठा और स्थिति को बढ़ाए रखने के लिए भूमि अधिग्रहण और पार्सल, व्यापार और अन्य गतिविधियों का इस्तेमाल किया। हालाँकि Mauritius में आने वाली बड़ी संख्या में हिंदू बिहारियों ने जाति सजातीय विवाह के कुछ रूपों के संरक्षण को सक्षम किया। बिहारी मुसलमानों ने प्रभावी रूप से भारत के दक्षिण और पश्चिम के अल्पसंख्यकों को अपने समुदाय में शामिल किया। उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों से वे मुसलमान जो Mauritius चले गए, उन्हें आज कलकत्ता के रूप में नामित किया गया है। ज़्यादातर गुजराती जो Mauritius में इमिग्रेंट मजदूरों के रूप में नहीं बल्कि मुक्त व्यापारियों के रूप में आए थे, ये उन्हें मुसलमानों के समूह से अलग करने का कार्य करता है।
Mauritius के बिहारियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा के तत्व और विशेष रूप से उनके पारंपरिक व्यंजन जैसे दाल पूरी आज द्वीप की संस्कृति में उलझे हुए हैं, जैसे कि संस्कार, अनुष्ठान, उत्सव और परंपराएं जो बची हैं कुछ अधिक संशोधित रूप में है। दूसरों की तुलना में वर्तमान समय में इस संबंध में आज सभी Mauritius के लोगों की आत्मा में बिहारी संस्कृति के काफ़ी तत्व जमा है। वे बिहारी, उत्तर प्रदेश के लोग या गुजराती, या कहें कि वो भारतीय जो उस समय मजबूरी या इच्छा से अपना देश छोड़कर Mauritius चले गए, आज उनके वंशज ही Mauritius के सबसे अमीर लोगों में से आते हैं और वहाँ सत्ता में भी हैं। 2013 में एक बार Mauritius के राष्ट्रपति राकेश्वर पुरयाग भावुक हो गए और अपने पूर्वजों को याद करते हुए कई बार टूट गए, जो लगभग 150 साल पहले एक विदेशी द्वीप पर अपने गन्ने के खेतों में काम करने के लिए गए थे। वे अपनी पत्नी अनीता पुरयाग और कुछ मंत्रियों के साथ खुद को अपनी जड़ों से जोड़ने के लिए भारत भी आए। अपने परदादा लक्ष्मण प्रयाग, जो Mauritius गए थे, और उनके भाई जो यहाँ भारत में रुके थे, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए पुरयाग ने कहा, उनकी स्मृति मेरे खून में निहित है। मेरे पूर्वज दूर चले गए, लेकिन बिहार और भारत को अपने दिल में जीवित रखा। पुरयाग ने कहा कि भारत और Mauritius के संबंध दो देशों के नहीं बल्कि दो भाइयों के हैं। द्वीप जातीय और धार्मिक आधार पर विभाजित है। हिंदू मॉरिशियंस कई मूल रीति रिवाजों और परंपराओं का पालन करते हैं जो भारतीय उपमहाद्वीप में देखे गए लोगों से काफ़ी अलग है। विशेष रूप से Mauritius में कुछ जातियां उपमहाद्वीप के दृष्टिकोण से काफ़ी पहचानने योग्य नहीं है और एक समूह में भारतीय सेटिंग से परस्पर विरोधी जातियों को शामिल कर सकती हैं। द्वीप पर वैश्य सबसे बड़ा और सबसे प्रभावशाली जाति समूह है, जिसमें कोयरी, कुर्मी, यादव, तेली, बनिया आदि शामिल हैं। पूर्व ब्राह्मण कुलीनों के साथ साथ पूर्व राजपूतों और अन्य क्षत्रियों को बाबूजी कहा जाता है। उच्च जाति की स्थिति से सम्मानित प्रतिष्ठा वाली राजनीतिक रूप से हाशिए पर है और उनका स्थान उन जातियों द्वारा लिया गया है जो खुद को वैश्य के रूप में पहचानते हैं। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वृत्तांत, कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। और भी नई कहानियों को जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वृत्तांत हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो इसको लाइक और शेयर करते चलें। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं किसी और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।